साथियों, नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय फुले, जय साहू, जय पेरियार। आज बाबा साहब के जो गुरु है, जिनको अपने तृतीय गुरु मानते थे, राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले, इनकी जयंती है। और इस जयंती के निमित्त मैं कुछ संक्षेप में उनके बारे में अपने दो शब्द लेकर आया हूँ। और मैं आपसे ये कहने के लिए आया हूँ कि राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले एक ऐसे व्यक्ति है कि जिन्होंने इस देश के शोषित पीड़ितों को न्याय देने के लिए बड़ा काम किया। ज्योतिबा फुले जी एक ऐसे व्यक्ति है कि जिन्होंने महिलाओं की एजुकेशन के लिए काम किया, जिन्होंने जो शिवाजी महाराज है इनकी समाधि को शोध करके पहली बार उनकी जयंती मनाई और विद्या के कारण मति गई, मति के कारण गति गई, गति के कारण शूद्र समाप्त हुआ, उसका ज्ञान में फंस गया, ये नारा देने वाले ज्योतिबा फुले आधुनिक भारत के राष्ट्र संत ही नहीं है, राष्ट्रपिता भी है। अगर ज्योतिबा फुले नहीं होते तो इतनी बड़ी क्रांति जो भारत में हुई वो क्रांति कभी नहीं घटित होती, क्योंकि शूद्र अतिशूद्र जिनको शिक्षा से वंचित रखा गया था उनके लिए पहली बार स्कूल खोलने का काम ज्योतिबा फुले इन्होंने किया। ज्योतिबा फुले, इनका पूरा नाम ज्योतिराव गोविंदराव फुले है। इनका जन्म 11 अप्रैल 1827 को हुआ। इनकी माता का नाम चिमनाबाई था और इनका विवाह 1840 में सावित्रीबाई फुले के साथ में हुआ। ज्योतिबा फुले इन्होंने 1848 में पहली बार महिलाओं के लिए स्कूल ओपन किया, जो बच्चियों के लिए है, पहली बार इन्होंने स्कूल ओपन किया। और 24 अक्टूबर के सितंबर के दिन इन्होंने सत्यशोधक समाज की स्थापना की। और सत्यशोधक समाज का जो मूल उद्देश्य था कि सत्य तक लोगों को पहुंचाना।
ज्योतिबा फुले एक ऐसे व्यक्ति थे, ऐसे क्रांतिकारी व्यक्ति थे कि इन्हें क्रांति सूर्य भी कहा जाता है। वो कहते थे कि प्रवाह के विरुद्ध में वही व्यक्ति जा सकता है कि जिन्होंने अपना उद्देश्य, अपना ऑब्जेक्ट क्लियर किया है। विद्या के बिना मति यानी बुद्धि चली गई, मति के बिना गति गई, गत, और नीति के बिना गति गई, और गति के बिना फाइनेंस गया, और, और फाइनेंस के कारण जो शूद्र है वो एकदम धराशायी हुआ। तो जिन लोगों के अंदर में अपना ऑब्जेक्ट नहीं होता वो लोग दिशा भ्रमित हो जाते हैं। और ऑब्जेक्ट क्यों नहीं दिया जाता उनको? क्योंकि ऑब्जेक्ट नहीं देने का कारण मूल है कि उन्हें गुलाम रखने की जो परंपरा होती है, उन्हें गुलाम रखा जाता है, इसलिए उनको ऑब्जेक्ट नहीं दिया जाता। क्योंकि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने अपने धर्म के नाम पे शास्त्र लिख के रखे और शास्त्र के अनुसार उन्होंने कल्पना की, वर्ण व्यवस्था की, जाति व्यवस्था की, भगवानों की, ईश्वरों की, और मंदिरों के अंदर में पत्थर के रूप में ईश्वर को बिठा दिया। ऐसे फूले साहब कहते थे कि जो मंदिर में बैठा हुआ जो ईश्वर है पत्थर के रूप में, उसी पत्थर से तो रोड बनाए जाते हैं, उसी पत्थर से महल बनाए जा, जाते हैं, और उसी पत्थर को मंदिर की मूरत बना के उसको उसके अंदर मंत्रों के द्वारा जान फूकी जाती है। जब जो लोग मंत्रों के द्वारा उस पत्थरों के अंदर में जान फूकते हैं तो वो एक मरे हुए मुर्दे के अंदर क्यों नहीं जान फूकते? ये प्रश्न ज्योतिराव फुले ये आधुनिक भारत में उन लोगों से करते थे कि जो लोग बोलते थे कि हमारे मंत्रों में इतनी ताकत है कि हम इन मंत्रों के माध्यम से एक पत्थर में भी जान डाल देते। तो इस प्रकार से गुमराह किए हुए समाज को, भटके हुए समाज को उद्बोधन के माध्यम से, अपने लेखनी के माध्यम से, अपने साहित्य के माध्यम से ज्योतिबा फुले इन्होंने जनजागरण का काम किया। जब एक्स वाई क्रोमोजोम ये व्यक्ति के, इंसान के अंदर में होता है, आदमी के अंदर में होता है, और उस क्रोमोजोम के कारण स्त्री और पुरुष की उत्पत्ति होती है।
तो प्रकृति दोनों में भेद नहीं करती है, प्रकृति दोनों में भेद नहीं करती, तो हम कौन होते भेद करने वाले? हम कौन होते हैं कि शिक्षा से महिलाओं को वंचित रखने वाले? हम कौन होते हैं कि महिलाओं को नीच मानने वाले? ये प्रश्न फुले साहब उस समय के भट्ट जी से पूछते थे, जिन्होंने इस प्रकार के ग्रंथों की रचना की थी। तो मनुष्य में प्राणी श्रेष्ठ है और प्राणियों में महिला श्रेष्ठ है, ये नारा देने का काम, क्योंकि महिला से ही पुरुष की उत्पत्ति होती है, महिला से ही महिलाओं की उत्पत्ति होती है। उत्पत्ति करने का काम महिला करती, इसलिए महिला श्रेष्ठ है, ऐसे ज्योतिबा फुले मानते थे। तो जीवन में अगर अच्छा बनना है तो अच्छे काम करना पड़ेगा, अच्छा कार्य का रिजल्ट अच्छा आएगा, कॉज और इफेक्ट का ला लागू होके रहेगा। इसलिए ज्योतिबा फुले ये कहते थे कि ये जो धर्म जो बनाने वाले, बताने वाले लोग हैं कि ईश्वर ने पैदा किया धर्म, तो धर्म किसी ईश्वर ने पैदा नहीं किया। चातुर्वर्ण और जाति भेद, जाति व्यवस्था और वर्ण व्यवस्था जो निर्माण करने का जो काम किया है एक इंसान ने किया। और किसने किया? जो उस वर्ण व्यवस्था के टॉप में बैठा हुआ है, उसने अपने लिए, वो एक वर्ग था, वो एक समूह था, उसने वर्ण व्यवस्था बनाई और खुद को श्रेष्ठ घोषित किया, खुद को ब्राह्मण घोषित किया और उसने सारी वर्ण व्यवस्था तैयार की, सारी जाति व्यवस्था तैयार करके इस भारत के अंदर में, इस देश के अंदर में एक वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था का निर्माण करके लोगों को गुलाम बनाने का काम किया। ये ज्योतिबा फुले कहते थे। तो ज्योतिबा फुले एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखते थे और कोई जन्म से नीच नहीं होता, कोई जन्म से ऊंच नहीं होता, ये परंपरा, ये परंपरागत विचारों का उन्होंने खात्मा किया और उन्होंने ये बताया कि व्यक्ति अपने कर्म के अनुसार फल भोगता है, इसलिए व्यक्ति को अच्छे कर्म करना चाहिए ताकि उसका रिजल्ट अच्छा हो। तो वो एक सत्य शोधक समाज के माध्यम से अपने वैज्ञानिक विचार रखने का काम करते थे। ज्योतिबा फुले एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने पहली बार इस देश में जो वर्ण व्यवस्था के तहत गुलाम बनाए हुए लोग थे उनको आज़ाद करने का काम किया, उनके लिए एजुकेशन ओपन किया।
वो ये कहते थे कि जिसने साथ दिया आपको उस तब जात मत देखो, जिसने सहयोग किया उसके पीछे पाठ मत घुमाओ, मतलब उसको दगा मत दो, उसको सहयोग करो। जीवन की जो रथ है या गाड़ी है केवल दो चक्कों से नहीं चलता, उसके बीच में एक चेन भी होती है जो एक दूसरे को कनेक्टेड करती है। इसलिए एक दूसरे के साथ सिस्टमेटिक ढंग से व्यवहार करना चाहिए। एक दूसरे के साथ जुड़ाव होने के लिए एक सिस्टम की ज़रूरत होती है, एक नैतिक सिस्टम की ज़रूरत होती है, एक मॉरल सिस्टम की ज़रूरत होती, होती है, ऐसा वो मानते थे। ज्योतिबा फुले अपने जीवन में वो काम किया उन्होंने कि एक गृहस्थ रहकर ऐसा जीवन जिया जिसमें उन्होंने महिलाओं के लिए स्कूल तो ओपन किया, बच्चों के लिए, छोटे बालकों के लिए स्कूल ओपन किए, सत्यशोधक समाज की स्थापना की, उन्होंने किताबें लिखी और जन जागरण का काम किया विपरीत स्थिति में, जबकि उन्हें उनके कार्यों के लिए उनके पिताजी ने घर के बाहर भेज दिया, इसलिए कि वे धर्म के विरोध में काम कर रहे थे। ऐसा उस समय के जो भट्ट जी थे, पेशवा यहाँ वाले लोग थे, जो वर्ण व्यवस्था को मानते थे, जो जाति व्यवस्था को मानते थे, उन्होंने उनके विरोध में उनके पिताजी को भड़काया और उन्हें घर से बाहर निकालने के लिए मजबूर किया। इसलिए वे ये कहते थे कि ये जो सन्यासी, जो ढोंगी सन्यासी जो बने हैं, जो ये कहते हैं कि परिवार की क्या ज़रूरत है, बच्चों को पालने पोसने की क्या ज़रूरत है, संसार में रहने की क्या ज़रूरत है, हम तो भिक्षु इसलिए बने कि हम पवित्र जीवन जी रहे। तो ये बोले एक ढोंग है, एक ढोंग है और ये काम नहीं करना चाहते, आलसी लोग हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि तथागत भी भिक्षु बनाते थे, अपना संघ था, लेकिन खाली पीली रहने के लिए नहीं, वो एजुकेशन देने के लिए। उनका संघ जो होता था वो एजुकेटेड होता था, ज्ञान वाला होता था, और उस संघ के माध्यम से वे प्रचार प्रसार का काम करते थे, जन जागरण का काम करते थे। केवल वो लोग नहीं थे कि जिनको कोई काम धंधा नहीं मिला, कुछ नहीं है तो वो चले, ऐसा नहीं। राजा के लड़के भी थे, महाराजा के लड़के भी थे, ज्ञानी भी थे, विद्वान भी थे, बहुत सारे संघ में अच्छे अच्छे लोग थे।
तो उसका एक ऑब्जेक्ट था, संघ का एक ऑब्जेक्ट था कि अपने दुख से मुक्ति करना और लोगों के भी दुख से मुक्ति करना, ज्ञान अर्जन करना, ध्यान साधना करना और अच्छाई का प्रचार प्रसार करना, जन जागरण करना, ताकि एक नैतिक सिस्टम की स्थापना हो सके, ये उसका उद्देश्य था। लेकिन कालांतर में ऐसा हुआ कि वो संघ टूटता गया और कुछ ऐसे लोग आए कि भिक्षा को उन्होंने अपना व्यवसाय बनाया, धर्म को व्यवसाय बनाया और लोगों को लूटने के लिए उन्होंने अलग अलग तरीके के अपने विचार ओपन किए और उस विचारों के कारण जनता को गुलाम बनाने का काम किया। उन जनता को गुलामी में रखने के लिए उन्होंने अनेक तरीके के षड्यंत्र किए और लोगों के बुद्धि को भ्रष्ट करने के लिए बोला कि तुम्हारा प्रपंच रखने का कोई मतलब नहीं है, तुम तो बच्चों से दूर रहो। और वही लोग संसार में रहते हैं कि जो सही लोग नहीं होते हैं। लेकिन तथागत का ऐसा नहीं था। तथागत ने कहा था कि संसार में रहने वाला ही व्यक्ति आगे बढ़ता है, संसार को छोड़ के जाना नहीं, संसार में रहना है, कमल के जैसे रहना है, पानी में रहना है। कमल पानी में रहता लेकिन उसकी गंदगी अपने अंदर नहीं लेता। संसार में रहना है लेकिन संसार की गंदगी को अपने अंदर नहीं लेना है, अच्छाई को अपने अंदर लेना है और गंदगी आ भी गई तो उसको बाहर फेंकना है उठा के। तो जो ये कहते थे कि ईश्वर ने वर्ण व्यवस्था बनाई, जाति व्यवस्था बनाई और ये धर्म है, उनको फुले साहब कहते थे कि ईश्वर ने नहीं बनाया, ये कोई ईश्वर ने नहीं बनाया, ये तो आपका दिमाग की उपज है, आपके अज्ञान की उपज है, आप लोगों को भटका रहे हो, आपने झूठे झूठे साहित्य लिखे हैं और उसको ईश्वर का नाम दिया है और खुद को आपने ब्राह्मण बनाया, आपने अपने आप को श्रेष्ठ बनाया और श्रेष्ठ बना के आपने अपने आप को उच्च बनाने के लिए अपना अपनी शासन प्रशासन में स्थापना करने के लिए आपने झूठा साहित्य लिख के उसको धर्म का नाम दिया और उसको हम धर्म नहीं मान सकते, ये गुलाम बनाने का षड्यंत्र है, ऐसे ज्योतिबा फुले इनका मत था। तो ज्योतिबा फुले एक क्रांतिकारी व्यक्ति है, भयंकर क्रांतिकारी व्यक्ति है। वो ये कहते हैं कि बाल काटना नाई का धंधा है और चमड़े की सिलाई करना चम्हार का धंधा है, ऐसे ही पूजा पाठ करना इस ब्राह्मण का धंधा है। ये धर्म नहीं है, धंधा है, क्योंकि उससे उसको कमाई होती है, पैसा मिलता है, इसलिए वो मंदिर के नाम पे अपनी दुकानें लगाता है और दुकान लगा के उसका व्यापार करता है, ऐसा ज्योतिबा फुले कहते थे। इसलिए जो देवी देवताओं की निर्मिति पुरोहितों ने की है, ये पाखंड के रूप में की है। दगड़ के अंदर में यानी पत्थर के अंदर में उन्होंने जान डालने का काम किया है। वो कहते कि पत्थर के अंदर में अगर मंत्रों से जान डाल सकते हैं तो फिर आपके मरे हुए बाप के अंदर में आप उसको जीवित क्यों नहीं करते हो, उसको क्यों दफनाते हो, क्यों उसको जलाते हो? तो उनकी जो तर्कशील जो प्रश्न है, बड़े ज़बरदस्त प्रश्न है, और उस प्रश्न के अंदर में एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण है कि उस पत्थरों से तो मकान बनता है, पत्थर तो रोड बनाने के लिए होता है, वो कब से पूजने के लिए हुआ है और मंत्रों से कब से उसमें जान आने लग गई है। तो अगर सबको बनाने वाला ईश्वर है तो फिर ये जात पात, ये वर्ण व्यवस्था, ये ऊंच नीच क्यों? उनके प्रश्न बड़े तर्कशील प्रश्न है, उनके प्रश्न झकझोर देने वाले प्रश्न हैं। इसलिए वो कहते थे जाति प्रथा धर्म नहीं है, ये ब्राह्मणों ने, पुरोहितों ने लोगों पर शासन करने के लिए इसको बनाया है और ये इनका धंधा है, ये धर्म नहीं है, ये इनका पेट भरने का एक साधन है। किसी भी व्यक्ति को एजुकेशन से वंचित रखना है सबसे बड़ा, सबसे बड़ा गुनाह है और इन्होंने ये किया है वर्ण व्यवस्था के नाम पे। हजारों लाखों लोगों को कई सदियों तक महिलाओं को गुलाम रखा, पढ़ने नहीं दिया। शूद्र अतिशूद्रों के नाम पे यहाँ के लोगों को गुलाम बनाए रखा और इसको इन्होंने धर्म कहा। ये धर्म नहीं है, धंधा है, ये एक षड्यंत्र है और ये इस षड्यंत्र को कभी धर्म का नाम नहीं देना चाहिए, क्योंकि शारीरिक, मानसिक, आर्थिक शोषण इस धर्मों के नाम पे हुआ है। ये एक निर्दयता है, ये क्रूरता है, क्रूरता से भी क्रूरतम अपराध है। और इस अपराध छोटा मोटा अपराध नहीं है, बहुत बड़ा अपराध है, जिसको लोगों को डरा के, धमका के, धर्म के नाम से गुलाम बनाने का काम इन साहित्य लिखने वाले लोगों ने किया है। तो ज्योतिबा फुले बहुत क्रांतिकारी व्यक्ति है। आग, उनके भाषा में आग है, उनके भाषा में एक आग है। वो कहते थे धर्म तो समाज के हित के लिए होना चाहिए, समाज के कल्याण के लिए होना चाहिए, और जो समाज के हित के लिए, समाज के कल्याण के लिए नहीं है, वो धर्म नहीं है, वो धंधा है।
फिर वो ये कहते थे कि जो असमानतावादी तत्व धर्म के नाम पे ये कहते थे कि महिला पुरुष समान नहीं है, वो कहते थे नहीं, जन्म से दोनों ही समान है, दोनों से, दोनों के अंदर में गुण है, दोनों ही आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए मानव मानव में भेद करना ये नैतिकता के विरोध में है, मॉरलिटी के विरोध में है। महिला पुरुषों को दोनों को संधि मिलनी चाहिए, दोनों को योग्य रूप से काम मिलना चाहिए। और आज कॉन्स्टिट्यूशन यही कर रहा है, सबको समान वेतन है। महिला पायलट भी बन सकती है, पुरुष भी पायलट बन सकता है, महिला पुलिस में जा सकती है, महिला मिलिट्री में भी जा सकती है, तो सभी एजुकेशन भी सब ले सकते हैं। ये समानता का काम बाबा साहब ने इसलिए कहा कि मेरे गुरु ज्योतिबा फुले मेरे गुरु है, क्योंकि डेवलपमेंट होना बहुत ज़रूरी है और सबको समान संधि यानी समान अवसर की ज़रूरत है। इसलिए इस षड्यंत्र को जानना चाहिए। जात पात और जो वर्ण व्यवस्था ऊंच नीच, ये पुरोहितों की दी हुई इस देश के लिए, विश्व के लिए एक देन है। इन्होंने अपने खुरापाती दिमाग से ऐसा साहित्य लिखा है कि उस साहित्य को ईश्वर का नाम दिया है कि ईश्वर लिखित है, और उस साहित्य के नाम पे लोगों को डरा के धमका के उसको गुलाम बना के रखा है मानसिक रूप से। इस षड्यंत्र का उन्होंने भांडाफोड़ किया। किन्होंने? ज्योतिबा फुले। ज्योतिराव फुले, इन्होंने इसका षड्यंत्र का भांडाफोड़ किया, उस षड्यंत्र को जग के सामने लाया, उनके कर्मकांडों को जो कि विभिन्न कथा और इसके माध्यम से लूटने का धंधा बताया, और इनके जो खोखले बातें हैं, इनकी खोखले बातें ऐसी है कि घास खाने वाली गाय का ये मूत भी पी लेते हैं, लेकिन एक इंसान के हाथ का पानी पीने से ये अछूत हो जाते हैं, इनको नहीं चलता है। ये जो ऊंच नीच की भावना है, ये निर्माण करने का जो काम कर रहे थे, इसको वो टारगेट करके बातें करते हैं। इसलिए समाज के अंदर में धार्मिक कट्टरता के नाम पे, अंधविश्वास के नाम पे और सामाजिक एकता और बंधुता को विखंडन करने का जो काम हुआ है, ये समाज के लिए बड़ा गलत काम है। इसलिए इससे दूर होना चाहिए और समाज में एकता, वैज्ञानिकवाद, समानता, बंधुत्व का काम होना चाहिए, ऐसा ज्योतिराव फुले ये कहते थे। इसलिए राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले ये चाहते थे कि व्यापार करने का अधिकार सबको मिले, ज्ञान अर्जन करने का अधिकार सबको मिले, इस पर किसी का हक अधिकार नहीं हो कि भाई मेरा ही अधिकार है। और धर्म वो है कि जो एक दूसरे को आपस में जोड़ता है, एक दूसरे की अच्छाई का प्रचार प्रसार करता है, एक दूसरे को द्वेष करना नहीं सिखाता है, मैत्री भाव सिखाता है। ये उनका कहना था कि धर्म का मतलब जाति व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था नहीं है। इसलिए वो कहते थे कि जो नैतिकता है, जो नैतिकता के रूप में जो ईश्वर है, जो अच्छाई है, वो एक है, अच्छी है, उसमें कोई भेदाभेद नहीं है। इसलिए राष्ट्रवाद की भावना निर्माण करना बहुत ज़रूरी है। राष्ट्रवाद की भावना तब तक निर्माण नहीं हो सकती जब तक इस देश में जाति व्यवस्था है, वर्ण व्यवस्था है। इसलिए आप इन पंडे पुरोहितों के मंत्रों के लाइन में मत जाओ, आप विज्ञान पे भरोसा रखो, हॉस्पिटल पे भरोसा रखो, अच्छे खान पान पे भरोसा रखो, अच्छे जीवन पे भरोसा रखो। एक मछली है, पानी में अपने आप तैरना सीखती है, ऐसे आप जीवन में जीना सीखो। इसलिए सत्यशोधक समाज का जो मुख्य उद्देश्य था वो था कि सब मानवों की उन्नति करना, राष्ट्रवाद की भूमिका निभाना, सब में एकता अखंडता का निर्माण करना और सत्य की स्थापना करना, विज्ञानवाद की स्थापना करना, अच्छाई की स्थापना करना और अच्छाई की स्थापना करके एक दूसरे को शोषण से मुक्त करना, सबका न्याय करना, सबका सम्मान करना, इस भूमिका को डेवलपमेंट की भूमिका भी कहा जाएगा जो राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले इन्होंने की है। तो जब तक समानता नहीं होगी तब तक बंधुभाव नहीं होगा, जब तक बंधुभाव नहीं होगा तब तक समानता नहीं होगी। जाति भेद इसके लिए बड़ा कारण है। जाति भेद बिल्कुल जाति व्यवस्था नष्ट होना चाहिए, शोषण की व्यवस्था नष्ट होनी चाहिए, वर्ण व्यवस्था नष्ट होनी चाहिए और ये धार्मिक व्यवस्था न होके गुलामगिरी की व्यवस्था है। और इस व्यवस्था को बनाने वाला व्यक्ति एक षड्यंत्रकारी व्यक्ति है जिसने जानबूझ के इस व्यवस्था की निर्मित की है, उसका प्रचार प्रसार किया है और लोगों को अज्ञानी बनाने का काम किया है। इसलिए राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले एक बहुत क्रांतिकारी व्यक्ति है। बाबा साहब ने उनको ऐसे ही गुरु नहीं माना।
बाबा साहब ने उनके अंदर में वो खासियत देखी, वो चीज़ें देखी और बाबा साहब ने ये देखा कि राष्ट्रपिता ज्योतिबा फुले एक ऐसे व्यक्ति है, ऐसे क्रांतिकारी व्यक्ति है कि जिनके विचारों के कारण समाज में उन्नति हुई है, समाज का भला हुआ है। आज किसी भी समाज की महिलाएं हैं जो सुशिक्षित हो रही है, पढ़ रही है, उसके पीछे एक कारण है आधुनिक भारत के अंदर में वो है ज्योतिबा फुले। ज्योतिबा फुले इन्होंने अपनी पत्नी सावित्रीबाई फुले को पहले पढ़ाया, फिर उसके माध्यम से स्कूल चलाया और स्कूल चलाने के कारण आज सब ये है। अंधविश्वास से दूर रहने के कारण देश उन्नति कर रहा है। जाति व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था धीरे धीरे समाप्त हो रही, उसके कारण शांति स्थापित हो रही। एक राष्ट्र, हम एक राष्ट्र है और हमारी एक भूमिका मानवता के हित वाली भूमिका हो। इसलिए ऐसे षड्यंत्रकारी लोग जो षड्यंत्र फैलाने का काम कर रहे हैं, देश के संविधान के विरोध में काम कर रहे हैं, संविधान के विरोध में बकबक कर रहे हैं, अंधविश्वास फैलाने का काम कर रहे हैं, लोगों को गुलाम बनाने का काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों के सावधान हो जाइए और उनके गलत बातों को अनुसरण मत करिए, उसका प्रचार प्रसार मत करिए। तो देश के सभी बंधु जो आगे बढ़ना चाहते हैं, जो कुछ बढ़िया करना चाहते हैं, देश के विकास की तरफ ले जाना चाहते हैं, अपने फैमिली को अच्छा करना चाहते हैं, तो निष्पक्ष रूप से ज्योतिबा फुले इनके विचारों का एनालिसिस करिए। एनालिसिस करके उनकी अंदर की भावना को समझिए और उस भावना को समझ के सत्य का साथ दीजिए, आगे बढ़िए। और यही चीज़ तथागत महामानव भगवान बुद्ध इन्होंने की, कबीर साहब ने की, यही काम डॉक्टर बाबा साहब ने किया, यही काम हमारा संविधान कर रहा है जो कि समानता, बंधुत्व और न्याय की स्थापना के लिए काम कर रहा है। यही काम आज के आधुनिक जो हमारे अच्छे लीडर्स हैं वो कर रहे हैं, अच्छे साहित्यकार कर रहे हैं। इसलिए ज्योतिबा फुले इन्होंने कहा कि जात पात के आधार पर किसी से द्वेष मत करो, किसी से ये मत करो, सबके साथ अच्छा व्यवहार करो। कोई भी हो जो आपको सहयोग करता है, कोई भी धर्म का हो, कोई भी वर्ण का हो, कोई भी हो, उसको एक इंसान मानो, उसको भी आप सपोर्ट करो, एक दूसरे को ये करो। किसी के लिए गलत मत सोचो, ना अपने साथ गलत होने दो, ना लोगों के लिए गलत होने दो। एक अच्छाई का वातावरण तैयार करो, अच्छाई का वातावरण तैयार करके आप आगे बढ़ो, समाज को भी आगे बढ़ाओ, देश को भी आगे बढ़ाओ और भारत के एकता अखंडता की रक्षा करो। इसके लिए अपनी विचारों को सुदृढ़ बनाओ, एक अच्छा व्यवसाय स्थापित करो, देश के लिए अच्छा काम करो, समाज के लिए अच्छा काम करो। बुराई के रास्ते पे जो जा रहे हैं उनको अच्छाई से समझाओ, जैसे कि अंगुलीमाला ने अंगुलीमाला को तथागत ने समझाया था। एक डाकू को भी उन्होंने, एक हत्यारों को भी उन्होंने अच्छे रास्ते पे ले आया था। इसलिए हम शांति से क्रांति करेंगे, मैत्री से क्रांति करेंगे और बुराइयों को अच्छाई से जीतेंगे। इन्हीं कामनाओं के साथ आपका मंगल हो, आपके परिवार का मंगल हो, आप आगे बढ़े, आप खुशहाल रहे, आपके जीवन में अच्छी घटना घटे, आप खुशी से रहे, आप स्वस्थ रहे। आपके लिए, आपके परिवार के लिए, सबके लिए मेरी मंगल कामना। नमो बुद्धाय, नमो धम्माय, नमो संघाय। साधु साधु साधु।